यूपी में दुबारा कमल खिलाने एक बड़ी जिमेदारी थी उनके कंधों पर लेकिन अब ये मांग उठ रही है कि 2024 के जो प्रधान मंत्री के जो उमिद्वार का जुपद है बीजेपी की तरफ से क्या वो योगी आदितिनात को भी बनाया जाना चाहिए ये मांग भी उठ मंत्री क्या लगता है देखिए प्रधान मंत्री पत के लिए मैं 2014 में ही भविश्यवानी कर चुका हूं कि आने वाले 15 साल तक देश के प्रधान मंत्री मान्ये नरेंद्र मोदी जी ही रहेंगे और 2030 में वो स्वेच्छा से हैंडवर करेंगे और मैंने ये भी भविश्यवानी की है कि हिंदू राष्ट के प्रधम प्रधान मंत्री योगी आदित्यनाथ ही होंगे तो योगी आदित्यनाथ जो हैं वो देश के बहुत कीम्ती रतनों में से एक हैं जिसको मोदी जी अपने हातों से डेवलप कर रहे ह इस वक्त धर्म ज्यान पे ये आपके एक बड़ी भविश्वानी है योगी आदित्यनाथ को लेकर कि हिंदू राष्ट के प्रधम प्रधान मंत्री योगी आदित्यनाथ ही होंगे ऐसे मैं आपसे ये जानना चाहते है क्योंकि अब तक आपने योगी आदित्यनाथ को लेक जिस तरह से योगी अदितेनात का कद्ध बढ़ रहा है दिन पर्तन के लोग्प्रयता बढ़ रही च्छा लगता है भाविष्य में किया योगी अदितेनात का यही व्यमोदी पर भारी पढ़ सकते क्या वह लेकिए मोदी से भी आगे निकल सकते देखे, योगी आदिते नाद जी युवा नेता है, और राष्ट भाग, जो राष्ट भक्ती जो है, उनमें जो है, बिल्कुल कूट कूट कर भरी हुई है, कहीं पर भी उनके पिछले कार्यकाल में कहीं पर भी कोई डाग नहीं है किसी तरीके का, तो उन्होंने जो कार्य किये हैं वो बिल्कुल उनको अपना future जो है, बिल्कुल उनका future साब नजर आ रहा है कि आने वाले समय में वो देश की बागडोर समालेंगे, और वो देश के प्रधान मंत्री पद के प्रमुख दावेदार हैं और वो देश के प्रधान मंत्री बनेंगे दूसरा मैंने ये जो भविश्यवानी जो है आपकी ये भी इस भविश्यवानी को किये भी 6-7 महिने हो चुके हैं आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी कि योगी आदित्यनाथ ही आपके हिंदू राष्ट के प्रथम प्रधान मंत्री होंगे, हिंदू राष्ट गोशित होगा, अभी इसी आने वाले दस साल के अंदर अंदर और उसके प्रथम प्रधान मंत्री योगी आदित्यनाथ ही झाल